नमस्कार दोस्तों, Concept King में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस सिक्स क्लास ज्योग्राफी का छठा चैप्टर है। इससे पहले हमने पांच चैप्टर को डिस्कस किया है और इस चैप्टर का नाम है हमारा देश भारत। तो इसमें भारत से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन को हम देखेंगे और देखेंगे कि भारत किन किन क्षेत्रों से होकर घिरा हुआ है, हिमालय की स्थिति कहाँ पर है। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। और ये बहुत ही बेसिक सा चैप्टर है जो सिक्स क्लास की NCERT है जितनी भी हैं, चाहे वो हिस्ट्री की हो, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, चाहे ज्योग्राफी क्यों ना हो, वे बहुत ही बेसिक लैंग्वेज में लिखी गई है, क्योंकि सिक्स क्लास के एक बच्चे से आप क्या ही डिमांड रख सकते हैं। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं, हमारा देश भारत। देखिए यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन दी गई है, यहाँ पे आपको ये ब्रैकेट में जो इन्फॉर्मेशन देते हैं यहाँ पे ये छोटे-छोटे इन्फॉर्मेशन है। तो प्रायद्वीप का इसमें मीनिंग लिख रखा है कि प्रायद्वीप क्या होता है। तो प्रायद्वीप दोस्तों वह भाग होता है स्थल का जो तीन तरफ से जल से घिरा होता है। जैसे हमारा भारत को आप देखेंगे तो भारत दोस्तों तीन तरफ से जल से घिरा है। इसके पूरब में बंगाल की खाड़ी स्थित है, पश्चिम में अरब सागर है और दोस्तों दक्षिण में हिंद महासागर है। अभी हम देखेंगे कि भारत का मैप को देखेंगे तो आप देखें यहाँ पे देख सकते हैं आप इसको मैप को। यहाँ पूरब में बंगाल की खाड़ी है, पश्चिम में अरब सागर है और दोस्तों दक्षिण में दोस्तों यहाँ पे हिंद महासागर है। तो वह स्थलखंड या वह स्थल का भाग जो तीन तरफ से पानी से घिरा हो, ये देखिए दोस्तों वन टू और थ्री, तो उसको प्रायद्वीप बोलते हैं। तो भारत एक दोस्तों ये प्रायद्वीप का उदाहरण है। यहाँ पे देखिए ये तीन तरफ से घिरा हुआ है। अभी हम देखेंगे यहाँ पे अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह है। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। बहुत ही छोटा सा चैप्टर है और बहुत ही इसमें इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी दी गई है। भारत एक बहुत बड़े भौगोलिक विस्तार वाला देश है। उत्तर में यह हिमालय के ऊंचे शिखरों से घिरा है। तो उत्तर में इसके दोस्तों हिमालय, देखिए अगर आप मैप को देखेंगे यहाँ पे, अगर आप मैप बनाएंगे इस तरह से भारत है यहाँ पे और इस तरह से यहाँ गुजरात है दोस्तों। कुछ इस तरह का दोस्तों मैप है हमारा, ये माउस से दोस्तों इसी तरह का मैप बन सकता है। तो यहाँ पे ये देखिए इसको बोलते हैं उत्तर साइड या नॉर्थ, यहाँ नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है और ये साउथ है। यानी कि पूरब दोस्तों इधर है, सूरज इधर से निकलता है, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। तो यहाँ उत्तर में नॉर्थ में यहाँ दोस्तों हिमालय स्थित है। यहाँ पे, यहाँ दोस्तों हिमालय, ये इस साइड में हिमालय है, यहाँ अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है, यहाँ तक नामचा बरवा पर्वत तक।
तो ये बता रहा है कि उत्तर में यह हिमालय के ऊँचे शिखरों से घिरा है, पश्चिम में अरब सागर दोस्तों, यहाँ पे अरब सागर है, यहाँ अरब सागर है और पूरब में बंगाल की खाड़ी स्थित है, यहाँ पर दोस्तों बंगाल की खाड़ी है और दक्षिण में हिंद महासागर है। भारतीय प्रायद्वीप के तटों पर लहराते हैं। देखिए यहाँ पे पढ़ते हैं एक बार ये, दक्षिण में हिंद महासागर भारतीय प्रायद्वीप के तटों पर लहराते हैं, ये आपने देख लिया है। आगे बढ़ते हैं। भारत का क्षेत्रफल 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। ये फिगर आपको ये ध्यान रखनी है, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है कि भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो आपको बताना है कि बत्तीस लाख आठ हज़ार, बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर। उत्तर में लद्दाख से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक इसका विस्तार लगभग 3200 किलोमीटर है। देखिए अगर मैं आपको यहाँ बता दूँ यहाँ पे मैप के माध्यम से, आगे हम देखेंगे भी। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ देखिए पहले ये वाली इन्फॉर्मेशन देखते हैं। यहाँ पे उत्तर में दोस्तों लद्दाख है और दक्षिण में कन्याकुमारी। तो ये वाला जो दोस्तों एरिया ये वाला ये लद्दाख है। पहले जम्मू कश्मीर हुआ करता था, बाद में दोस्तों उसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया। इस तरह से ये लद्दाख का हिस्सा ऊपर वाला, तो लद्दाख से लेके और दक्षिण में दोस्तों कन्याकुमारी तक ये फैला हुआ है। कन्याकुमारी दोस्तों यहाँ है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर में लद्दाख से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक इसका विस्तार लगभग 3200 किलोमीटर है तथा पूर्व में अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम में कच्छ तक, गुजरात में कच्छ है दोस्तों। इसका विस्तार लगभग 2900 किलोमीटर है। अगर भारत का मैप बनाएँगे, देखिए इस तरह से मैप बनाएँगे, देखिए ये तो यहाँ पे दोस्तों अरुणाचल प्रदेश है और यहाँ पे कच्छ है गुजरात में। तो इन दोनों का जो विस्तार है आपका लगभग 2900 किलोमीटर है। तो ध्यान रखना ये वाली जो फिगर है दोस्तों ये 2900 किलोमीटर है और यहाँ पे लद्दाख है उत्तर में और दक्षिण में कन्याकुमारी है यहाँ पे। तो ये दोस्तों 3200 किलोमीटर, तो आपको ये ध्यान रखना है। अभी हम इसकी अक्षांश और देशांतर रेखाएं भी देखेंगे। हमने फर्स्ट चैप्टर में देखा था, सेकंड चैप्टर में कि अक्षांश रेखाएँ कौन सी होती है। तो अक्षांश रेखा दोस्तों इस तरह से पृथ्वी जो खींचती हैं, इस तरह से हॉरिजॉन्टल रेखाएँ, और देशांतर होते हैं वर्टिकल। तो जब हम ऐसे लाइन खींचेंगे तो कहीं ना कहीं हमारी यहाँ पे टच करेगा और कहीं ना कहीं उत्तर में यहाँ पे यहाँ टच करेगा। तो ये अक्षांश हम देखेंगे किस अक्षांश में स्थित है भारत, आगे देखेंगे वीडियो में। पढ़ते हैं ऊंचे ऊंचे पर्वत भारतीय महामरुस्थल, उत्तरी मैदान, असमान पठारी सतह, तटीय भाग एवं द्वीप समूह स्थल रूपों की विभिन्नता को दर्शाते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे भारत में क्या क्या चीज़ें यहाँ पे डिस्कस किया गया है, लिखा गया है।
ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं भारत में, महामरुस्थल है। राजस्थान में गर्म मरुस्थल है, लद्दाख में शीत मरुस्थल है। हम देखेंगे आगे आगे पढ़ेंगे भी मरुस्थल कैसे बनते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। उत्तरी मैदान है, उत्तरी मैदान दोस्तों यहाँ पर है जहाँ पे हिमालय है। हिमालय से दक्षिण में आएंगे हम थोड़ा सा तो यहाँ पे उत्तरी मैदान है जो गंगा का मैदान होता है। गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु का जो मैदान है ये वाला, तो देखेंगे। असमान पठारी सतह है जो दक्षिण भारत वाला ये, ये पठारी सतह है यहाँ पे जो है, यहाँ इस तरह से ये उत्तर का मैदान है। अगर मैप बनाएंगे हम ऐसे, और ये क्या है, पठारी सतह है। तटीय भाग है, ये तटीय भाग है दोस्तों ये वाले। अगर मैं ब्लैक से इसको हाईलाइट करूँ तो यहाँ पे तटीय भाग है, यहाँ तटीय भाग है ये। एवं द्वीप समूह, तो द्वीप समूह आपने देखा है जैसे अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, यहाँ लक्ष्मी द्वीप है, लक्षद्वीप। यहाँ जलवायु, वनस्पति, वन्य जीवों के साथ साथ भाषा संस्कृति में भी बहुत भिन्नता है। तो हमारे देश में आपको पता ही है विभिन्न प्रकार की भाषा बोली जाती है, बोलियाँ बोली जाती हैं और विभिन्न प्रकार की संस्कृति है। इसके बावजूद भी हम दोस्तों एकजुट रहते हैं। जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो जो बहुत सारे देश थे वे ये सब सोच रहे थे कि भारत इतनी सारी देश, इतनी सारी भाषाएं बोली जाती है, इतनी सारी संस्कृतियाँ हैं, वो कैसे एक रह पाएगा, कैसे एकजुट रह पाएगा। लेकिन दोस्तों एकजुट आज तक है, क्योंकि बेशक हमारी भाषाएं अलग है, संस्कृति अलग है, लेकिन हमारे दोस्तों कल्चर में अपनापन है और सद्भाव है, भाईचारा है। तो बहुत सारे मूल्य ऐसे हैं जो हमें एकजुट बांधे रखता है, इतनी सारी भाषा और संस्कृति होने के बावजूद भी। अनेकता में एकता इसी को कहते हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। इसी भिन्नता में भी हो, इसी भिन्नता में भी हम एकता को मापते हैं जो हमारी परंपराओं में दिखती है। यही कारण है कि हम एक राष्ट्र में बंधे हैं। वर्ष 2011 से अब तक भारत की आबादी 120 करोड़ से अधिक है। यह चीन के बाद विश्व का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। और आपको पता है कि हम चीन को भी पीछे छोड़कर नंबर वन पर पहुंच गए हैं वर्तमान में। लगभग 130-35 करोड़ की जनसंख्या भारत की हो चुकी है। करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसी वीडियो में चर्चा करेंगे कि जनसंख्या क्यों इतनी तेज गति से हमारी बढ़ रही है। आगे बढ़ते हैं। भारत का उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। देखिए हमने डिस्कस किया था, जैसे हमने देखिए यहाँ पे पृथ्वी बनाते हैं, मैं, मैं आपको समझाता हूँ कि उत्तरी गोलार्ध का मतलब यहाँ पे क्या है। कि जैसे यहाँ पे पृथ्वी है और हमने देखा था यहाँ पे जीरो डिग्री देशांतर रेखा है। सॉरी दोस्तों, ये जीरो डिग्री भूमध्य रेखा है, ये जीरो डिग्री। तो आपने देखा था ये वाला हिस्सा दोस्तों नॉर्थ है, ये साउथ है।
ये उत्तर गोलार्ध है और ये है दक्षिण गोलार्ध। तो यहाँ पे लिखा है कि भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। और हमने एक लाइन यहाँ पर देखी थी, यहाँ पर साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा है। ये लाइन आपको याद होनी चाहिए। देखो कई बार यहाँ पे आ चुका है और ये आपको आराम से याद हो जाएगी। साढ़े तेईस डिग्री यहाँ पे कर्क रेखा है। और दक्षिण में जाएंगे इसी तरह से दोस्तों, दक्षिण में भी यहाँ पर एक मकर रेखा है साढ़े तेईस डिग्री। और भारत दोस्तों यहाँ पे यहाँ स्थित है, यहाँ कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से गुजरती है, गुजरात राजस्थान से ऐसे निकलती है। तो ध्यान रखना दोस्तों, पूरी तरह से उत्तरी गोलार्ध में भारत स्थित है। आगे हम देखेंगे और देखिए यहाँ पे लिखा है कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तर देश के मध-, लगभग मध्य भाग से होकर गुजरती है। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है, आपको ये ध्यान रखना है। जो कर्क रेखा है भारत के बीच हम बीच से गुजरते हैं, एकदम मध्य भाग से। आगे बढ़ते हैं, अभी हम देखेंगे कि कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है। आगे बढ़ते हैं, दक्षिण से उत्तर की ओर भारत की मुख्य भूमि का विस्तार आठ डिग्री चार उत्तर सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांशों में है। तो अभी हम इसकी लोकेशन भी देखेंगे दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, पश्चिम से लेकर पूर्व तक भारत का विस्तार अड़सठ डिग्री सात पूर्व तथा 97 डिग्री 25 पूर्व देशांतरों के बीच है। अभी हम इसकी लोकेशन को देखेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे। देखिए यहाँ पे ये कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री। अब आप देखेंगे यहाँ से, ये इंपॉर्टेंट लाइन आपको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, फिर इसको हम समझ करेंगे। इंपॉर्टेंट लाइन है। तो जब हम भारत की बात करते हैं तो भारत दोस्तों यहाँ पर स्थित है कर्क रेखा के बीच में बीच। अगर हम भारत का मैप देखें तो भारत का मैप ये वाला है, ये रहा। और ये वाली जो रेखा है, ये वाली, ये दोस्तों जीरो साढ़े तेईस डिग्री है कर्क रेखा। देखिए आप देखिए कितने राज्यों से होकर गुजर रही है। तो आप देखेंगे गुजरात से तो होके गुजर रही है और तो राजस्थान का दक्षिण पार्ट बहुत ही छोटा सा, देखिए ये वाला हिस्सा टच करता है यहाँ पे, ये वाला हिस्सा। तो आपने देखा कि यहाँ पे गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, और जब हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे छत्तीसगढ़ है।
क्या उत्तर प्रदेश होकर गुजर रही है दोस्तों यहाँ पे? आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से नहीं गुजर रही है, देखिए ये नहीं गुजर रही है, साढ़े तेईस की ये वाली रेखा है। झारखंड है यहाँ पे, पश्चिम बंगाल है और यहाँ पे बांग्लादेश, ये हमारा नहीं दोस्तों, ये बांग्लादेश है। और बांग्लादेश के बाद दोस्तों यहाँ पे पश्चिम बंगाल आपने देख लिया है, त्रिपुरा है यहाँ पे, त्रिपुरा है और दोस्तों मिजोरम है। तो आप इनको गिने, देखिए कितने यहाँ पे, कितने देशों, कितने राज्यों से होकर गुजर रही है, आप देखते हैं यहाँ पे अभी। ये आठ राज्य देखिए दोस्तों, एक गुजरात, दूसरा राजस्थान, तीसरा मध्य प्रदेश, चौथा छत्तीसगढ़, पांचवा झारखंड, छठा पश्चिम बंगाल। तो छः दोस्तों ये आपको ऐसे याद रखना है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिम बंगाल। तो छः तो हो गए ये आपके। और दो राज्य हैं दोस्तों पूर्वोत्तर के दोस्तों, यहाँ पे यहाँ कौन कौन से राज्य हैं दोस्तों ये वाले, ये छोटा सा राज्य है यहाँ पे आप देखेंगे त्रिपुरा है और यहाँ है दोस्तों मिजोरम, ये त्रिपुरा है आपका। और ये वाला जो राज्य है दोस्तों आठवां ये है मिजोरम। तो आप देखें कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री बीच में बीच होकर गुजर रही है यहाँ। और आप देखेंगे सबसे ज़्यादा जो गर्मी होती है कर्क रेखा से दक्षिण में ज़्यादा पड़ती है। इधर तो हिमालय आ जाएगा दोस्तों, हिमालय तो यहाँ पर स्थित है, इस एरिया में हिमालय है, यहाँ यहाँ तक हिमालय है ये, ये आपको देखना है यहाँ हिमालय दोस्तों। तो आपने देखा कि जो कर्क रेखा है वो आठ राज्य से होकर गुजरती है, बहुत इंपॉर्टेंट ये लाइन है कर्क रेखा। तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा और मिजोरम, ये आठ के राज्य आपके नाम ये पता होने चाहिए, बिल्कुल याद होने चाहिए आपको। और अभी हम इसकी अक्षांतर और देशांतर रेखाओं के बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पे हम पढ़ते हैं, देखिए दक्षिण से उत्तर की ओर भारत की मुख्य भूमि का विस्तार आठ डिग्री पॉइंट चार से उत्तर और सैंतीस डिग्री छः उत्तर अक्षांशों के बीच है। तो आप देखिए यहाँ पे जब हम भारत बनाते हैं, यहाँ बनाते हैं, जैसे हमने ये बनाया भारत, तो ये लाइन आप बहुत इंपॉर्टेंट आपको ध्यान से पढ़ना है, हमने इस तरह से बना लिया है, यहाँ पे देखना आप। तो दक्षिण से उत्तर की ओर, तो आपने देखा था हम जब लाइन खींचते थे तो इस तरह से खींचते थे, जीरो डिग्री वन टू, तो इसी तरह से तो आठ डिग्री फोर, तो आठ डिग्री कहीं यहाँ पे आएगा, तो यहाँ से लेकर तरह से यहाँ और सैंतीस डिग्री छः, तो आपको देखना यहाँ पे कहीं आएगा सैंतीस डिग्री छः, तो ये हो गया अक्षांशीय रेखा। तो अक्षांशों के इनके बीच है दोस्तों आठ डिग्री फोर और सैंतीस डिग्री सिक्स, तो ये ध्यान रखना है। और देशांतर रेखा जो ये वाली खींचते हैं वर्टिकल, इनके, इनका विस्तार देख लेते हैं पश्चिम से लेकर पूर्व तक। तो पश्चिम से लेकर पूर्व तक दोस्तों अड़सठ डिग्री सेवन, तो अड़सठ डिग्री सेवन दोस्तों यहाँ कहीं आएगा। और ninety seven degree twenty five पूर्व पूर्व, तो दोस्तों यहाँ पे जहाँ पर अरुणाचल लगेगा, तो ये होगी देशांतर रेखा। तो ये आपका अक्षीय और देशांतर आपने रेखाएँ देख ली है। आगे बढ़ते हैं हम, आगे हम मैप में भी देखेंगे। अगर हम विश्व को पूर्वी या पश्चिमी गोलार्ध में बांटते हैं तो भारत की स्थिति किस गोलार्ध में होगी? बहुत बड़े देशांतरीय विस्तार लगभग उनतीस डिग्री के कारण यहाँ के दो छोर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में बहुत अधिक अंतर हो सकता है। इस तरह की दूरी पर स्थित दो स्थानों के बीच के समय का अंतर लगभग दो घंटे का होगा। यानी कि हमारे यहाँ पे दो घंटे का दोस्तों अंतराल है, यहाँ पे जैसे अरुणाचल प्रदेश है और यहाँ पे गुजरात है, तो इन दोनों के टाइम में दोस्तों दो घंटे का डिफरेंस है। अगर अरुणाचल प्रदेश में पाँच बज रहे हैं और फिर दोस्तों गुजरात में सात बजेंगे, यानी कि दो घंटे आगे हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपने पहला पढ़ा है कि प्रत्येक एक डिग्री देशांतर के लिए स्थानीय समय में चार मिनट का अंतर होता है, ये हमने अच्छे से देखा है। आप है ना वीडियो में जाके देखें। और ये हमने अच्छे से सवाल भी इसके सोल्व किए थे एक दो, कि अगर हम पूरब की में बढ़ेंगे तो चार प्लस करते चलेंगे, पश्चिम में जाएँगे तो माइनस करते चलेंगे, ये हमने देखा था। आगे बढ़ते हैं। पश्चिम में गुजरात की अपेक्षा पूर्व के अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय लगभग दो घंटे पहले होता है। देखिए ये मैंने आपको बात बताई है, तो गुजरात की अपेक्षा पूर्व में अरुणाचल प्रदेश में सूर्य लगभग दो घंटे पहले निकलता है। तो अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों अगर सूर्य पाँच बजे निकल रहा है तो यहाँ पे दोस्तों सात बजे निकलेगा, यानी कि कहने का मतलब वही है, अगर गुजरात में सात बजे निकल रहा है तो उससे दो घंटे पहले अरुणाचल प्रदेश में निकल जाएगा पाँच बजे लगभग। तो क्योंकि दो घंटे का इनमें अंतराल है, ये आपने देख ही लिया है। आगे बढ़ते हैं। आप पहले पढ़ चुके हैं कि साढ़े बयासी डिग्री पूर्व देशांतर के स्थानीय समय को भारत का मानक समय क्यों माना गया है। इस यामोत्तर को भारत का मानक यामोत्तर भी कहा जाता है। इसलिए माना गया है ताकि सभी देश में एक स्टैंडर्ड टाइम हम रख सकें। नहीं तो अगर यहाँ पे पाँच बजे दिन निकल रहा है, यहाँ पे सात बजे सूर्य निकल रहा है, इन दोनों में दोस्तों अंतर ज़्यादा ना हो, तो इसलिए हमने साढ़े बयासी डिग्री को मानक समय माना गया है। आगे बढ़ते हैं। भारत के पड़ोसी देश, सात देशों की स्थलीय सीमाएँ इसकी सीमाएँ से जुड़ी हैं। इन देशों का आप नाम बताना है तो नाम देखते हैं, आगे आएगा आपका नाम। देखें यहाँ पे जैसे नेपाल है, यहाँ पे यहाँ भूटान है।
और यहाँ पे दोस्तों यहाँ देखिए पाकिस्तान है, तो तीन तो आपके ये हो गए, यहाँ पे पाकिस्तान है और यहाँ पे थोड़ी सी रेखा देखिए यहाँ पे, यहाँ लद्दाख के आसपास दोस्तों अफगानिस्तान की सीमा भी भारत से लगी है। तो आप देखिए नोट करते चलना। तो पहले नंबर पे दोस्तों पाकिस्तान है, दूसरे पे अफगानिस्तान है, उत्तर में दोस्तों यहाँ पे चीन है। देखिए तीन तीन देश तो हो गए, सात देशों की लगी हुई है, चीन है यहाँ पे। चौथे नंबर पे दोस्तों नेपाल है, फिर भूटान है पाँचवें नंबर पर, छठे पे दोस्तों म्यांमार है यहाँ पे, और सातवें पे दोस्तों क्या है बांग्लादेश। ये आपको ध्यान रखना है। और दक्षिण में दोस्तों दो देश हो रहे हैं हमारे, यहाँ पे देखिए आप, ये दोस्तों श्रीलंका है यहाँ पे और मालदीव है, ये आपको ध्यान रखना है। ये सात देश की लोकेशन आपको पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पे पाकिस्तान है, यहाँ अफगानिस्तान है, चीन है, नेपाल है, यहाँ भूटान है, यहाँ बांग्लादेश है और दोस्तों यहाँ म्यांमार है और दक्षिण में हमारे यहाँ पर श्रीलंका और मालदीव स्थित है। तो ये आपको पड़ोसी देशों के नाम याद होने चाहिए। बाकी आप बार बार अगर मैप को देखेंगे तो याद आपके हो ही जाएगा आराम से। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन कौन से देश हैं जिनकी सीमाएँ समुद्र से नहीं जुड़ी है? दक्षिण में समुद्र में स्थित दो द्वीप श्रीलंका तथा मालदीव हमारे पड़ोसी हैं। पाक जल संधि भारत को श्रीलंका से अलग करती है। तो पाक जल संधि दोस्तों यहाँ पर है, देखिए यहाँ पे पाक जल संधि है, यहाँ ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे पाक जल संधि है जो भारत और श्रीलंका को अलग करती है। आगे बढ़ते हैं, राजनीतिक एवं प्रशासनिक विभाजन। एक बार इसको देख लीजिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट ये प्राकृतिक मैप होता है। देखिए हिमालय जो हमारे उत्तर में स्थित है, देखिए दोस्तों यहाँ पर स्थित है, ये हिमालय है, ये पूरा हिमालय है यहाँ पे। और सिंधु नदी दोस्तों यहाँ से बहती है, देखिए यहाँ यहाँ से सिंधु नदी आ गई, यहाँ पे गंगा नदी है पूरी। और दोस्तों ये है ब्रह्मपुत्र नदी। जब हम नदियों वाली क्लास देखेंगे तो हम देखेंगे कि गंगा नदी कहाँ से निकलती है, सिंधु नदी कहाँ से निकलती है, ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से निकलती है, तो उसको हम देखेंगे। तो आपने ये देखा। और यहाँ पे देखिए ये भारतीय महामरुस्थल है। मरुस्थल का मतलब दोस्तों यहाँ पे वर्षा बहुत कम होती है, रेगिस्तान है, यहाँ पर रेत ज़्यादा है और यहाँ पे लद्दाख में शीत मरुस्थल है। दोस्तों यहाँ पे वनस्पतियों का अभाव होता है, तो आपने ये देखा है। और ये देखें यहाँ पे अरावली पर्वत श्रेणी है और इसी की वजह से दक्षिण में दोस्तों, इसी की वजह से जो भारतीय महामरुस्थल है पश्चिम में, यहाँ पे यहाँ पे वर्षा कम होती है, क्योंकि जब वर्षा होती है बारिश की यहाँ पे या हवाएँ चलती है यहाँ पे, तो ये है ना अवरोधक का काम करता है जो पश्चिम में नहीं पहुँचने देती हवाएँ। तो आपने देखा यहाँ पे भारतीय मरुस्थल है।
आगे बढ़ते हैं। ये आपका विंध्याचल श्रेणी है, यहाँ पे देखिए, और गोदावरी नदी यहाँ पर है, कृष्णा नदी यहाँ पे है। तो ये सारी नदी और जितने भी हमारे यहाँ पे स्थलाकृतियाँ हैं, ये हम आगे वीडियो में देख ही लेंगे। अभी फ़िलहाल के जो इस चैप्टर पे, इस चैप्टर पे फोकस करते हैं। आगे बढ़ते हैं। भारत में पाई जाने वाली भौतिक आकृतियाँ विभिन्न प्रकार की होती हैं, जैसे पर्वत, पठार, मैदान, तट, द्वीप समूह। तो अभी हम इनको देखेंगे, बारी बारी से देखेंगे। आगे चैप्टर में ये सब सब चीज़ आएंगी। पर्वत कैसे बनते हैं, पठार का निर्माण कैसे हुआ, ये मैदान कैसे बने, तट, द्वीप समूह, इनको हम सबको देखेंगे आगे आगे, क्योंकि अगर इसी वीडियो में हम समझाने आ जाएं तो बहुत बड़ा दोस्तों ये चैप्टर बैठेगा और बहुत लंबी क्लास हो जाएगी ये। तो अभी इस पर फोकस ना करते हुए हम आगे बहुत जल्दी ही भारत वाली क्लास जब लेकर आएंगे उसमें हम देखेंगे पूरा जो भारत से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है, कहाँ पर्वत है, कहाँ पठार है, कहाँ मैदान है, उन सबको देखेंगे। अभी फ़िलहाल इस चैप्टर पे फोकस करते हैं। तो देखिए, उत्तर में बर्फ़ से ढका हुआ हिमालय तंत्री का कार्य करता है। हिम प्लस आलय का मतलब होता है बर्फ़ का घर। हिमालय पर्वत को तीन मुख्य समानांतर श्रृंखलाओं में बांटा जाता है। हिमालय दोस्तों तीन श्रेणियों में बटा हुआ है। देखो इस तरह से कुछ है, इस तरह से। तो हिमालय को पर्वत, हिमालय पर्वत को तीन मुख्य श्रेणियों में बांटा जाता है। सबसे उत्तर में इसको वृद्ध हिमालय बोलते हैं। यहाँ पे वृद्ध हिमालय है, यहाँ पे ये वृद्ध हिमालय है। इसी श्रृंखला में विश्व की सबसे ऊंची चोटी है मध्य हिमालय। दोस्तों ये वाली मध्य हिमालय है यहाँ पे, और ये शिवालिक हिमालय है। ये देखिए यहाँ पे तीन मैंने बना दिया, यहाँ पे ये वृद्ध हिमालय है, ये मध्य हिमालय है, और यहाँ पे शिवालिक है ये। तो आपने देखा है। पांच पहाड़ी स्थानों के नाम का पता लगाइए। शिवालिक सबसे दक्षिण में स्थित श्रृंखला है। शिवालिक दोस्तों ये है। जब हम देखेंगे आगे मैप की क्लास में तो वहाँ पे देखेंगे शिवालिक कहाँ पर है। हिमालय के दक्षिण में भारत का उत्तरी मैदान स्थित है। शिवालिक के दक्षिण में आप आएंगे जब शिवालिक देखेंगे, शिवालिक के दक्षिण में आपका भारत का उत्तरी मैदान है। यह मैदान समतल तथा सपाट है। ये मैदान सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र तथा इनकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेपों से बना है। देखिए जो हिमालय का अपक्षय अपरदन हुआ है, अपक्षय अपरदन का मतलब है कि हिमालय का वहीं पे मतलब टूटना और टूट के हिमानी नदी के द्वारा उनका परिवहन करना, वहाँ से जो उनके कंकड़ पत्थर, रेत, बालू, ये सब हैं, ये बहा कर आ जाते हैं। तो इन्हीं से हमारा उत्तर भारत का मैदान का निर्माण हुआ है। तो वही बात यहाँ पर लिखी गई है, बहुत उपजाऊ है। नदियों के मैदान कृषि के लिए उपजाऊ भूमि प्रदान करते हैं। यही कारण है कि इन मैदानों में जनसंख्या अधिक रहती है। तो बहुत उपजाऊ है ये वाला जब आप मैप देखेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे जो ये उत्तर भारत का मैदान, ये सबसे उपजाऊ है और सबसे अधिक जनसंख्या दोस्तों इसी क्षेत्र में मिलती है। आगे बढ़ते हैं, यहीं पर देखिए उत्तर प्रदेश दोस्तों इसी पट्टी पर है, बिहार यहीं पर है और हरियाणा यहीं है, उत्तराखंड, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड वगैरह दोस्तों यहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या यहीं पर रहती है। क्यों? क्योंकि तो बहुत उपजाऊ है, कृषि के लिए बहुत उपयोगी है और यहाँ पे बारहमासी नदियाँ दोस्तों बहती है, सिंधु और आपकी गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र और इनकी सहायक नदियाँ। आगे बढ़ते हैं। भारत के पश्चिमी भाग में भारतीय महामरुस्थल है। मैंने आपको दिखाया कि भारतीय महामरुस्थल कहाँ है, यहाँ पर राजस्थान के आसपास। यह शुष्क गर्म तथा रेतीला स्थित है। यह शुष्क है, गर्म है और रेतीला है। तो आपने देखा है यहाँ वनस्पतियों की मात्रा बहुत कम होती है। जहाँ पर दोस्तों मरुस्थल होता है वहाँ पर वनस्पति का अभाव होता है, बहुत कम होती है और वहाँ पर रेनफॉल जो है, वर्षा भी बहुत कम होती है। ये आपको ध्यान रखना है। उत्तरी मैदानों के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार स्थित है, जो उत्तर भारत के मैदान है यहाँ पे। ये प्रायद्वीप पठार, ये इतना हिस्सा प्रायद्वीप है, मैप में हम देखेंगे आगे। इसकी आकृति त्रिभुजाकार है, इसका धरातल काफ़ी ऊंचा नीचा है। इस क्षेत्र में बहुत सी पहाड़ी श्रृंखलाएं तथा घाटियाँ स्थित हैं। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है। देखिए अरावली श्रृंखला आपने देखी है यहाँ पे, यहाँ देखिए आप इसमें, ये मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है। देखिए मैप में आप देख सकते हैं, ये देखिए ये भारतीय मरुस्थल है यहाँ पे आपने देखा ये भारतीय मरुस्थल है और ये अरावली है। बस एग्जाम में आपसे नो पूछेगा, ये पूछेगा कि अरावली के पश्चिम में क्या है, तो आपके अरावली के पश्चिम में दोस्तों भारतीय मरुस्थल है, जो कहाँ पर स्थित है, राजस्थान में। तो ये सब केवल इसी तरह से पूछेगा। तो अरावली आपको ऐसे ही याद रखनी है। अरावली कहाँ पर है दोस्तों, यहाँ पे इस तरह से ये अरावली है। और विंध्याचल श्रेणी ये रही, यहाँ पे विंध्याचल श्रेणी है। आगे बढ़ते हैं, विंध्याचल एवं सतपुड़ा भी महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं हैं। देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ विंध्याचल और सतपुड़ा। देखिए विंध्याचल दोस्तों ये वाली जो बेल्ट है ये विंध्याचल श्रेणी है और ये वाली जो दोस्तों ये है सतपुड़ा श्रेणी है। और इनके बीच से कौन सी नदी बह रही है, नर्मदा।
ये आपको ध्यान रखना है, नर्मदा नदी विंध्याचल और सतपुड़ा श्रेणी के बीच से बह रही है, तो ये आपको ध्यान रखना है। केवल आप इतना ये चीज़ मोटा मोटा ध्यान रखें, विंध्याचल श्रेणी यहाँ पर है, सतपुड़ा इधर है इस साइड, और नर्मदा नदी इनके बीच से बह रही है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, और ये जो प्रायद्वीप पठार आपका, ये प्रायद्वीप पठार है, ये पूरा प्रायद्वीप पठार है ये। आगे बढ़ते हैं, इन श्रृंखलाओं से होकर नर्मदा तथा तापी नदियाँ बहती हैं। तो आपको मैंने नर्मदा बता दी और तापी आपको तापी नदी देखी, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी हम नदी वाली क्लास में हम देखेंगे, इसमें जितनी इन्फॉर्मेशन है वो देखते हैं, और बाकी तो सारी चीज़ इन्फॉर्मेशन दोस्तों एक एक करके आई जाएगी। इसमें जो भी इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखना तापी नदी ये रही, यहाँ पे तापी नदी है सतपुड़ा के दक्षिण में। आगे बढ़ते हैं, ये पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियाँ हैं जो अरब सागर में गिरती है। तो अरब सागर आपने देखा, अगर हम भारत का मैप ये बनाएं तो अरब सागर दोस्तों यहाँ पर है ये, तो यहाँ ऐसे बहती है ये तरह से अरब सागर में गिरती है। इस पठार के पश्चिम में पश्चिमी घाट या सह्याद्री तथा पूर्व में पूर्वी घाट स्थित है। देखिए पश्चिमी घाट कहाँ पर है दोस्तों, अगर मैं बनाऊँ भारत का अगर मैप देखेंगे तो ये पश्चिमी घाट है यहाँ पे, और पूर्वी घाट यहाँ पर है, ये, ये पूर्वी घाट है आपका। पश्चिमी घाट का विस्तार एक समान नहीं है, जबकि पूर्वी घाट बीच बीच में टूटा हुआ तथा असमान है। इन पठारों में खनिजों जैसे कोयला, लोहा इसकी प्रचुरता मिलती है। पश्चिमी घाट के पश्चिम में तथा पूर्वी घाट के पूर्व में तटीय मैदान है। तो पश्चिम घाट के पश्चिम में, तो पश्चिम घाट आपका ये ना, और उसके पश्चिम में हम देखेंगे तो ये ये वाला हिस्सा, ये तटीय तटीय मैदान है दोस्तों। पूर्वी घाट के पूर्व में ये तटीय मैदान है यहाँ पे। ये पश्चिमी तटीय मैदान काफ़ी संकरे हैं, पूर्वी तटीय मैदान अपेक्षाकृत चौड़े हैं। वहाँ पूर्व की ओर बहने वाली कई नदियाँ हैं, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। ये इंपॉर्टेंट नदी हैं दक्षिण भारत की। तो महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी आपको ऐसे ही याद कर लीजिए, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। बाकी हम नदी वाली क्लास में देखेंगे। ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। बंगाली खाड़ी आपने देखी, जैसे भारत ही है तो बंगाली खाड़ी इस साइड है पूर्व में, तो पूर्व में गिर रही है। ये नदी अपने मुहाने पर उपजाऊ डेल्टा का निर्माण करती है। बंगाल की खाड़ी में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों के मुहाने पर सुंदरबन डेल्टा स्थित है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ये डेल्टा का निर्माण करते हैं। डेल्टा को हम आगे देखेंगे कि डेल्टा होता क्या है। आगे बढ़ते हैं। भारत में दो द्वीप समूह भी है, लक्षद्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित है जो कि ये केरल के तट से कुछ दूर स्थित प्रवाल द्वीप है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जो भारत से दक्षिण पूर्व दिशा में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। तो आपको ध्यान रखना है जो लक्षद्वीप है, वो आपका कहाँ पर है? वो अरब सागर में स्थित है और ये प्रवाल से बना है, प्रवाल द्वीप है। तो प्रवाल क्या होता है? हम पढ़ेंगे कोरल रीफ इनको बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट होता है कोरल रीफ समुद्री पारिस्थितिकी के संदर्भ में। तो लक्षद्वीप दोस्तों प्रवाल द्वीप है, ध्यान रखना है। लक्षद्वीप आपका क्या है? प्रवाल द्वीप। और अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह कहाँ पर स्थित है? ये आपका बंगाल की खाड़ी में स्थित है। तो ये दो चीज़ आपने देखी है, आगे बढ़ते हैं। भारत से दक्षिण पूर्व दिशा में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। इन दोनों की लोकेशन मैं आपको अभी दिखाता हूँ। क्या आप जानते हैं कि कौन सा द्वीप समूह वर्ष 2004 में सुनामी से प्रभावित हुआ? समाचार पत्रों तथा लोगों से बातचीत के ज़रिए जानकारी प्राप्त कीजिए कि जब सुनामी भारतीय तट तट से टकराई थी तो किस प्रकार लोगों ने अलग अलग तरीके से इस चुनौती का सामना किया था। सुनामी एक विशाल सागरीय तरंगे हैं जो समुद्र तल पर भूकंप के कारण उत्पन्न होते हैं। तो आपने देखा है जो सागरीय तरंगे होते हैं वो भूकंप के कारण उत्पन्न होती है। दोस्तों ये चैप्टर में बिल्कुल बेसिक सी इन्फॉर्मेशन थी। देखें मैं आपको इसको रिवाइज अगर कर दूँ, देखिए यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह, आपको ये ध्यान रखना है। आपको केवल भारत की इसमें लोकेशन दिखा रखी है कि भारत का अक्षांश और देशांतरीय विस्तार कहाँ तक है और भारत में कितने द्वीप समूह, दो, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप द्वीप समूह। तो आपको ये ध्यान रखना है। और कुछ इसमें इन्फॉर्मेशन ये है, इसमें ये यहाँ से लेकर यहाँ तक देखिए दोस्तों, ये जो लद्दाख है, ये इधर अरुणाचल प्रदेश, ये यहाँ पे हिमालय फैला हुआ है, भारतीय मरुस्थल यहाँ पे राजस्थान में है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन छोटे छोटे ये आपको ध्यान रखनी चाहिए। और आप एक मैप अपने कमरे में लगा लीजिए, प्राकृतिक भी और राजनीतिक भी भारत का, ताकि आपको इसको समझने में आसानी हो। और इसको आप दोबारा से पढ़िएगा। इस पीडीएफ को मैं अपने Teligram channel पर अपलोड कर दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलते हैं।